ओम सिरी गनेशाय नमदोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्योग चैनल में आपका हार दिक्ष्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 29 अगस्त सौंबार के रासी फल के बारे में कि यह दिन मेश रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव-लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पकून जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक पाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिवी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफि बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों आज कोई महत्पपूर्ण और लाबदायक सूचना आपको प्राप्त होगी दोस्तों और जानकारों के साथ अपने संबंदों को और अधिक मजबूत करें ये संबंद आपके लिए आर्थिक संबं आज कोई पैत्रिक संपत्ती संबंदित मामलों के हल होनी की भी आज संभावना हैं धन के निवेस संबंदित कारों पर आज आप विशेश रूप से ध्यान दें लाबदायक समय आज आपके लिए चल रहा है इसका आप भरपूर सद्यों प्योग करें दोस्तों कर्म धर्म वेस समाजिक सेवा संबंदित कारों के परती आज आपका रुजहान रहेगा किसी भी कारों को करने से पहले उसके बारे में आप गहराई से छानवीन करें इससे आपको उत्तम रिजल्ट प्राप्त होंगे साथ ही साथ समाज में आपका मान सम्मान वेरुत्बा भी बढ़े से घर में आज सुकून बरा माहूल रहेगा अगर घर में सुधार या साज सज्जा संबंदित कोई योजना बन रही है तो वास्तु संबंदित नियमों का भी आप अवश्य पालन करें दोस्तों किसी मित्र के मुसीबत के समय में आज आप उसका सयोग करेंगे जिससे आपक आत्मिक खुसी प्राप्त होगी साथ ही आपका अपने उसूलों और सिद्धान्तों पर अडिक रहना समाज में आपके मान सम्मान में भी विरत दी करेगा बुजुर्गों का आशिरवाद और इसने आज आपको प्राप्त होगा रचनात्मक वैधार्मिक क्रिया कलापों के पिरती आज आपका रुजान रहेगा जरूतमंदों की साहता में भी आज आपका समय व्यतित होगा चुनोतियों को स्विकार करना आपके लिए उपलब्दी का मार्ग भी आज खोलेगा जिससे आपको काफी खुसी का अनुबब होगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपक पर नियंतर रखें क्योंकि कभी-कभी वहवार में चड़-चड़ापन आपको अपने लक्ष से भटका सकता है और किसी से धन संबंदित लेन देन को भी आज इस्तगिधी रखें दोस्तों आपके श्वयभाव में एक कारण ही गुस्सा या उग्रता आने से अचानक ही बन योजना पर कार्य करने से पहले उस पर अच्छी तरह से सोच विचार कर लें दोस्तों बच्चों के किसी समस्या को लेकर आज तनाव रहेगा उन्हें मार्ग दर्सन देने की आपको आवश्यक्ता है मकान वे गाड़ी से संबंदित काग जादों को आप बहुती अधिक समा अवना बन रही हैं दोस्तों अपने खर्चों को सीमित रखें नहीं तो बजट बिगड़ सकता है किसी नजिदी की रिष्टेदार से आपकी जिद की वज़े से संबंद खराब होनी की भी आसंग का है दोस्तों अपने श्वबाव में लचीला पन रखें तता रिष्टों क मरियादा कभी आपको ध्यान रखने की आवश्चकता है दोस्तों संतान के किसी गलत संगती की वज़े से आज चिंता रहेगी परन्तु आपकी समस्दारी वे सूजबूज से समस्या का हल भी निकलेगा ध्यान रहे कि भावुकता में आकर कोई भी निर्ण ना लें वेवार एक जश्टी कौन रखना आपके लिए आवश्चक है दोस्तों विरोधी आपके लिए आज कुछ मुस्किलें पैदा कर सकते हैं परन्तु आप अपना आत्म विश्वास बनाए रखें आपको विजय हासिल होगी दोस्तों साथी साथ आपको अपनी योजनाओं में आज सफ अलता प्राप्त करने में कुछ मुस्किलों का भी सामना करना पड़ सकता है जिससे आपका मानसिक तनाओ बढ़ सकता है थोड़ा साथान रहें दोस्तों बात कर लेते हैं जापकी लवलाइफ के शिरेने वाली है दोस्तों वहवायत जीवन को खुसमें बनाने में ही आपकी भूमी का अधिक महत्पपूर रहेगी प्रेम संबंद में किसी प्रकार की खटास उत्पन होनी की संभावना बन रही है अपने वहवार को आप सैयमित रखें दोस्तों अपने प्रते कार्ये में जीवन साती की सला लेना आपके कही कार्यों को पूरा करने में मदद करेगा प्रेम संबंदों में भी परिवारिक शुकरती प्राप्त होगी। दोस्तों वैस्तता के कारण घर परिवार की देखवाल में उचित समय नहीं दे पा रहे हैं। परंतु जीवन साथी आपकी परिशानियों को समझेंगे और आपका पूर्ण सेयोग करेंगे। दोस्तों घर के किसी भी मुद्दे को आपस में बैठ कर सांती पूर्ण तरीके से सुल जाएं। और माहोल को खुसनुमा बनाने के लिए मनोरंजन संबंदित प्रोग्राम भी बनाएं। इस से आपके प्रेम संबंद काफी मजबूत होंगे और आपके प्रेम जीवन में काफी गहराई आएगी और आपका वैवाएक जीवन काफी खुसनुमा बना रहेगा। दोस्तों बात कर लेते हैं जब का वैवाशाई केरियर कैसा रहने वाला है। दोस्तों कर चित्र में कोई भी काम करने से पहले किसी अनुबब व्यक्ति की सला अवश चलें क्योंकि कुछ निर्ने गलत होने की आज आशंका है। विध्यार्तियों को भी कहीं नोकरी संबंदित विबागिय परिक्षा में मन मुताविक परिणाम प्राप्त हो सकते हैं। किसी विशिष्ट व्यक्ति से आज मुलाकात हो सकती है और उसकी सला आपके व्यवशाय के लिए अधिक फायदेबंद तथा तरक की दायक रहेगी। दोस्तों इसकी बहुत अधिक आवश चकता हैं। इस बात का आप जरूर ध्यान रखें। नोकरी पेशा व्यक्ति को कोई उपलब्दी मिलने के योग आज बन रहे हैं। जिससे उनको काफी खुसी का अनुबब होगा। दोस्तों व्यवशाय कुदेश्यों को लेकर भी आज कोई नजदी की यात्रा संभव हैं। अगर किसी ने कारे की सुरुवात की हैं तो अब उसके उच्चिते पैरणाम आपको मिलने सुरू हो जाएंगे। नोकरी सेवारत व्यक्ति के लिए भी कुछ ने अवसर आज बन रहे हैं। दोस्तो आपको अपनी मेहनत के अनुनूप आज फल दायक पैरणाम प्राप्त होंगे। परन्तु मार्केटिंग वे भार के कारों को आज इस्तगित रखें। किसी नजदी की मित्र की सला पर गंभीरता से विचार करें। तो कि यह सला आपके लिए काफी फायदेवन्द साबित हो सकती है। दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है। दोस्तो आज गला खराब और खासी जुखाम जैसी समस्यां उत्पन हो सकती है। ला परवाई ना करें अपनी दिन चरिया विवस्थित रखें और आईरवेदिक चीजों का भी अधिक से अधिक आप शेवन करें। साथी साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रुजाना योग करें, वयाम करें, स्वस्त रहें। दोस्तो बात कर लेते हैं, आज आप के लिए विशेश उपाई क्या हैं। आपके समस्त कश्टों को दूर करेंगे, जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं, समस्त परिशानियों कंत करेंगे, और आपकी समस्त मनों कामने, भगवान शिव क्या सिर्वास से अवस्य ही पूर्ण होंगी, और आपके सभी कार्रें बहुत यासानी से बनते चले जाएंगे, दोस्तों भगवान भोलेनात का सिर्वात आपको प्राप्त हो, सच्चे दिल से कमेंट स्वोक्स में जै भोलेनात तवस्य लिखें, और वीडियो को लाइक करना ना भूलें, धन्यवाद